इसमें लिखा भी है इसमें दिक्कत क्या रहा है देखिए बड़ा सा है बहुत बड़ा है इसको देखते है ओन करके नीचे इसका सूज होता है यह हमने स्वेजान कर दिया, देखिए यह उन नहीं हो रहा, ठीक है, इसको हम पहले जो है, इसका AC Code जो है, AC Code को हम Plug में लगा कर देखते हैं, यह हमने Plug में लगा दिया, देखिए, यह पर Charging Indigator इधर जाल रहा है, लेकिन जो ही यह On नहीं हो रहा, देखिए तो इसमें क्या ढिक्कत हे इसको हम पहले खोलते हैं और खोलने के लिए इसको ऊपर ऐसे खीचना होगा तो यह दखी इधर एक पाइप लगा हुआ है तो इस वाइप को हम खोल लेटा हुआ है इस थे इस तरह से हट से ही खोल सकते है अच्छे से कसा नहीं है इसको आज देखते हैं किया दिक्कत है इसमें इस पाइप भटा देते हैं दोस्तों हमने इसका स्कूरू खोल दिया है तो इसको खोल लेते हैं ढकन यह दिखें इस तरह से इसका बोर्ड होता है तो इसमें हमें पहले देखना होगा यह जो सुच होता है यह सुच देखें हर दम यूज होता है यह सुच भी खराब हो सकता है तो पहले इसका जो सुच है तो इसका हम वर्जर मोट में लगा करके इसका सुच हम चेक कर लेते हैं चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरू क किजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस किजी को हमको इसका पहले सुच्छ करना है कि हर ज्यादा तर यह सुच खराब होता है कि यह हमने बड़र मोट में लगा दिया देखते हैं यह कि देखिए यह हमारा सुच जो है बिल्कुल वर्क कर रहा है तो बंद करते हैं कि देखिए यह बंद हो गया इस ओन करते हैं कि अग्याद कर देखिए यह सुच हमारा बिल्कुल वर्क कर रहा है तो इसमें दिक्कत क्या है पहले इसमें हम लाइन देते हैं यह हमने लाइन दे दिया यह पर देखिए इंडिकेटर हो रहा है इसको बंद करकर दिखाते हैं बंद कर दिया इंडिकेटर हमारा बंद हो गया अभी फिट से पहले हमको जो है बैटरी का बोल्टेज चेक करना है और बैटरी का कनेक्शन यह दोनों जो रेड और ब्लेक कलर का जो कनेक्शन है वो कहाया यह दोनों कनेक्शन में आया देखे यह ब्लेक यह रेड इसमें हम देखेंगे बोल्टेज कितना मेल रहा है देखिए, यह पर एक profits हमें बता रहा है यह इस ट्रांसफरइमार से जो voltage आना चाहिए और यहां पे देखिए यह जोनों जो सफेद कालर का तार है यह दोनों तार हमारा यहाँ से जाकर निकला है यहाँ पर हमें AC voltage चेक करना है कितना आ रहा है AC voltage हमारा 6 volt दिखा रहा है ठीक है AC voltage हमारा यहाँ से 6 volt AC निकल रहा है तो यहाँ पर कुस्छ शौट होना चाहिए ने तो यह ट्रास्वर्मर में लिखा है देखिए 12 volt ठीक है 230 volt in होता है और 12 volt निकलता है तो इसमें से हमें 12 volt मिलना चाहिए तो इसमें हमें 12 volt मिल रहा है नहीं इसका पहले connection हम खोल लेते हैं एक connection यह हमने इसका एक connection खोल दिया तो यहाँ पर अभी इसमें line दिया होए दोस्तों अभी देखते हैं मिटर की दरब दिखिए 12 बॉल्ट शो कर रहा है मतलब यहां पे बॉल्टेस हमें 12 बॉल्ट सप्ले देने से यह शॉट होकर गए 6 बॉल्ट बताता है ठीक है यह क्या चीज इसमें शॉट हुआ है तो हम आपको दिखाते हैं कि इसको कनेक्शन कर दिया इंडिकेटर इधर जल रहा है ठीक है तो इसमें क्या प्रप्रब्लम है इसका जो डिस्प्ले है खोल लेते हैं पहले यह तो आपको अच्छे से नहीं दिखेगा इसमें दो ही स्कुरू होता है इसको निकालके उसके बाद आपको दिखाते हैं यह हमने इसको निकाल लिया है ठीक है अभी इसमें लाइन देते हैं और देखते हैं कि अभी लाइट पर थोड़ा कनेक्शन लूज है हमारा कोई बात नहीं यह पर देखें इंडिकेटर हमारा शोह रहा है लेकिन यह तराजू हमारा ओन नहीं हो रहा कि आपको दिखा दिया यह पर बोल्टिस कितना आ रहा है इसको ही ट्रांस्फमारा मरा सही है यह पावर सप्लाई में से जो आउटपुट होना चाहिए वह आउटपुट हो करकर यहां पर एक एलम लगा हुआ है देखें यह यह पर एक 8 बोल्ट का एलम लगा हुआ है शाहिद केमरे में नहीं आएगा तो यहां पर 7808 का LM लगा हुआ है इस LM में जो बोल्टेस हमारा इन होता है अब हुद दिखाते है और हमने इधर ग्राउन पकर लिया LM का यह ग्राउन होता है फिके मतलब निगडिव होता है यहाँ केम द॥ेखते हैए Sow डिसी बॉल्टेस जो अना चाहीं है कि अधाना LM का इन्पूट होता है इधर एक पूल्ध हुत है फिके यहाँद फायब पॉंट पुलने के बाद हम देखेंगे इस LM में कितना voltage जा रहा है और इस LM से जो है इस resistance पर आता है 1 ohm का resistance है और इस resistance से हमारा डायरेक्ट एक डायोड होता है डायोड से डायरेक्ट बैटरी में जाता है ठीक है इससे जो है बैटरी को चार्ज करता है तो हमको जो है बैटरी को चेक करना है बैटरी में कितना बोल्ट बता रहा है यहां से जो charging आना चाहिए बैटरी में कितना बोल्ट बता रहा है दिखेंगे बैटरी खोल देने के साथ साथ यह ओन हो गया है तो बैटरी हमारा क्या है खराब है तो बैटरी का voltage हम चेक करेंगे यह बैटरी का नेगेडिव है और यह बैटरी का पोजिटिव है तेके बैटरी पर दो बल्ड बता रहा है तो तो यह बैटरी जो है खराब हो चुका है खराब होने के कारण हमारा यह जो सार्किट है इसको पूरी तरह से दबा रहा है इसका ड्रॉप कर रहा है तो इसमें हम एसी खोल देते हैं एसी खोल देने के साथ साथ यह बंद हो गया एसी दे दिया फिर से यह चालो हो जाएगा ठीक है तो इसका कनेक्शन हम खोल देते हैं एक इसमें हम और एक जुगार लगाएंगे यह बैटरी मानलिज यह खराब हो गया तो आपको किस तरह से चौक चेक करना है यह दोनों हमारा बैटरी का कनेक्शन है निकिटीव और पॉजिटीव इसमें जो है इसका बोल्टेश इसमें आना चाहिए तो इसको फिट से ओन करते हैं और अब बोल्टेश इसमें चेक करते हैं जो चार्जिंग बोल्टेश होता है कितना आ रहा है 7 bolt यहाँ पर आ रहा है तो मतलब इस board हमारा यह जो board है बोड हमारा सही है खराब हमारा battery है तो अभी इसमें मान लिजे line नहीं है current नहीं है तो आपको इसको कैसे check करना है यह जो battery का connection है इसमें यह जो 3.7 bolt का battery मिलता है 3.7 bolt का battery इसको हम यहाँ पर लगा के देखते है यह काम करता है या नहीं यह positive को positive में लगा दिया निगी dip को निगी dip में देखें यह काम कर रहा है बड़ी ऐसे work करेगा क्योंकि यह battery जो है यहाँ पर चल नहीं सकता है इस battery को यहाँ पर चलाने से यह जो transformer है यह transformer को हमको change करना है change करने के बाद यहाँ पर हमें कोई भी charger input करना है तो हम यह battery तो नहीं लगा सकते हमको यह इसा वाला battery चाहिए क्योंकि यह ज़्यादा दिर नहीं टिकेगा यह बहुत दिर टिकेगा यह battery हमको चाहिए तो इसमें खराब क्या था बैटरी है इसका खराबी है बैटरी में और कोई खराबी नहीं है सार्किट बगारा सब ठीक है अभी इसमें हम आपको दिखाते हैं एसी फिर से लगा देंगे लगा देने के बाद आपी यहाँ पर जो हमारा आपको बता यह LM है इस LM में हमें कि इतना बोल्ट इनपुट मिल रहा है देखें यह वाला पहला पॉइंट है इनपुट इसको चेक करते हैं तेरा बोल्ट आ रहा है ठीक है और आउटपुट में 7 बोल्ट दिखा रहा है मतलब यह जो LM है बिल्कुल ओके है यह Power Supply भी ओके है सिर्फ इसका बैटरी खराब है ठीक है तो अभी इसमें एक बैटरी लगा देने से यह सही हो जाएगा आपको समझ में आ गया अगर इस तरह का problem आपके पास आई तो पहले आप बैटरी को चेक कीजिए बैटरी में कितना बोल्ट आ रहा है वो चेक कीजिए और यह जो charging point आ रहा है जो connection आ रहा है इसमें output कितना आ रहा है मतलब charging bolt आपको कितना मिल रहा है वह आपको चेक करना है दीके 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 7 volt charging bolt आप बता रहा है इस 7 volt से बैटरी अराम से चार्ज हो जाएगा इसके लिए सही है तो इसमें हम एक नया बैटरी लगा देंगे यह set हमारा ok हो जाएगा ठीके तो वीडियो कैसा लागा लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब जरू कीजिए थेंक यू